Hello and welcome to today's video. Um, uh, so first of all I would like to say sorry मैंने um, मेरी फ्रीक्वेंसी बिल्कुल भी नहीं थी मैंने संडे को वीडियो अपलोड नहीं किया। Actually I am really sick तो उसकी वजह से मैं आपको इस uh, इस वीक भी शायद कम वीडियोज़ ही दिखें। मैं कोशिश करूँगी आपने जो भी रिक्वेस्ट किया है आने वाले वीक्स में मैं कर पाऊँ। So let's start with the video so आप जो पिक्चर में देख रहे हैं it's a satin lehenga with with applique work and इसमें जो ब्लाउज़ है वो आपका शिमरी ब्लाउज़ है सीक्वेंट वर्क का ब्लाउज़ है। तो uh, और आप देख सकते हैं जो एप्लिक वर्क वाला हिस्सा है ये काफ़ी बड़ा डिज़ाइन है मतलब ओवरऑल डिज़ाइन बहुत बड़ा है इसमें। सो uh, हम इस इस इसमें बेनिफिट आपको ये है इस डिज़ाइन के अंदर कि आप पहले से जो एप्लिक वर्क वाला जो पोर्शन है, क्योंकि एप्लिक वर्क हमेशा बड़ा होता है एम्ब्रॉयडरी की तरह इसमें बारीक डिज़ाइन नहीं होते, बड़े डिज़ाइन होते हैं तो वो एप्लिक वर्क वाला हिस्सा आप ऑलरेडी ड्रॉ कर लीजिए। मैंने भी अपने ड्राइंग में पहले ही एप्लिक वर्क को पेंसिल से ड्रॉ कर लिया है और अब उसके बाद हम जो है कलरिंग का प्रोसेस शुरू करेंगे। तो हम स्टार्ट करते हैं, सबसे पहले ब्लाउज से शुरू करेंगे। सबसे पहले बेस में जो भी कलर है आप पेंसिल कलर भी यूज़ कर सकते हैं। मैं यहाँ पर रॉ ऑम्बर यूज़ कर रही हूँ बेस में ब्लाउज़ के लिए और इसके बाद इसमें वाइट पोस्टर कलर से जो है सीक्वेंस इंडिकेट करने के लिए छोटे बड़े वाइट कलर से सीक्वेंस बना रही हूँ इसके ऊपर। सो, आप भी ऐसे ही सीक्वेंस <coughs> बना सकते सॉरी पोस्टर कलर की मदद से आप सीक्वेंस ड्रॉ कर सकते हैं इसके ऊपर। एंड then आपको सबसे जो लाइट कलर है ग्रीन का, आप देख सकते हैं लहंगा ग्रीन कलर का है, बिल्कुल डार्क ग्रीन कलर का है, इसलिए सबसे लाइटेस्ट ग्रीन हम यहाँ पे पिक करेंगे। और ध्यान रखें जो जो एप्लिक वर्क है इसको छोड़ते जाना है आपको और फिर आपको बेस कलर करना है। आप पेंसिल कलर का भी यूज़ कर सकते हैं, इसमें ज़्यादा टाइम लगेगा। अब मैं यहाँ पर जो है दूसरा कलर ऐड कर रही हूँ, वो है डार्क ग्रीन। ध्यान रखिए ये डार्क ग्रीन सेकंड कलर है यहाँ पर और आप देख रहे हैं मैं यहाँ पर एरियाज छोड़ रही हूँ। ये जो आपको स्ट्राइकिंग एरियाज दिख रहे हैं बीच बीच में बड़े बड़े जो बहुत ही शार्प शैडो दिख रहे हैं आपको, क्योंकि सैटिन फैब्रिक शार्प शैडोज देता है, इसलिए हम यहाँ पर पेंसिल कलर का यूज़ कर रहे हैं और शार्प शैडोज छोड़ रहे हैं। यहाँ पर आप देख रहे हैं कि मैंने जगह छोड़ी है, वो शार्प शैडोज़ हैं। आप पिक्चर से मैच करके वो शार्प शैडोज़ छोड़ सकते हैं। डिज़ाइन के आसपास जो है, जो एप्लिक वर्क है उसके आसपास भी आप आउटलाइन दे देकर आउटलाइन करके आप देख सकते हैं कैसे आउटलाइन कर करके मैं फिल कर रही हूँ और एप्लिक वर्क को बिल्कुल छोड़ रही हूँ। अब नेक्स्ट इज़ ब्राउन कलर, जो कि डार्केस्ट ब्राउन कलर है।
वो हम ऐड कर रहे हैं। डार्केस्ट ब्राउन कलर हर जगह नहीं है, लेकिन जहाँ पर भी ये बिल्कुल ऑलमोस्ट उसको ब्लैकिश लुक दे रहा है और कहीं पर मैं इसको बहुत दबाव से यूज़ कर रही हूँ, कहीं पर लाइटली यूज़ कर रही हूँ, पर ये डार्किश ब्राउन जो है पूरे लहंगे में आपको देखने मिलेगा। एंड आपको अगेन आप डार्केस्ट ब्राउन भी यूज़ कर रहे हैं तो आपको जो स्ट्राइक स्ट्राइकिंग जो शेडोज़ हैं उनको छोड़ना है। Don't cover those shadows, क्योंकि यही पहचान है सैटिन फैब्रिक का। सैटिन फैब्रिक जब भी आप रेंडर करते हो आपको एक बहुत ही स्ट्राइकिंग शेडो दिखेगा, उसमें एक ऐसा शेडो दिखेगा जो ऑलमोस्ट उस कपड़े का कलर लगेगा नहीं। जैसे कि आप देख सकते हैं कि कितना कॉन्ट्रास्ट टोन है जो बेस कलर है और जो हमारा जो हमने इसके अंदर जो तीसरा टोन दिया है, तो उतना ही स्ट्राइकिंग डिफरेंस आपको दिखाना होगा आपके कोई भी आप जब सैटन सैटन का कोई भी गारमेंट करते हैं। इसके अलावा यहाँ पर एप्लिक वर्क है तो काम थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड हो जाता है, शैडो प्लस एप्लिक वर्क। अगर यहाँ पर इमेजिन करिए अगर ये एप्लिक वर्क नहीं होता था तो इन शेडोज़ के लिए ज़्यादा स्पेस बचती थी, पर हमारे पास जो भी स्पेस है हम उसमें आपको आपको वहाँ पर शेडो दिखाना है। अगर आप पूरा फ्लैट ग्रीन यहाँ पर अगर आप फिल कर देंगे, डार्क ग्रीन या लाइट ग्रीन फिल कर देंगे, then the people will not be able to identify with the fabric. उनको नहीं पता चलेगा कि क्या फैब्रिक है। और जब ये स्ट्राइकिंग शेडो जब ऐड करते हो तो वो जो सॉफ्टनेस की फील होती है आपके सैटिन फैब्रिक में जो आनी चाहिए वो दिख कर आती है कि हाँ तो इस ऐसा फैब्रिक है जो इतना स्मूथ है जिसका शेडो जो है बिल्कुल शार्प आ रहा है। जैसे आपने लोगों के बाल भी देखे होंगे, कुछ लोग जिनके बाल बिल्कुल स्ट्रेट होते हैं उनमें एक स्ट्राइकिंग शाइन आती है हेयर में। ठीक उसी तरह से सैटिन इतना स्मूथ होता है जिसकी वजह से एक स्ट्राइकिंग शाइन आती है <coughs> सैटिन फैब्रिक के अंदर। तो यही स्ट्राइकिंग शेडो दिखाने के लिए हमने यहाँ पर जो है तीन कलर्स का यूज़ किया है। अब यहाँ पे मैं ब्रश का यूज़ कर रही हूँ उसको कलर को मिक्स करने के लिए। ये स्टेप बहुत इंपॉर्टेंट है सैटिन में। अगर आप सिर्फ कलर को अप्लाई करके छोड़ देंगे और कलर को मिक्स नहीं करेंगे, आपको कलर मिक्स करना है लेकिन आप ध्यान रखिए आपको ब्रश को इस तरीके से मूव करना है कि जो जो एरिया हमने छोड़े हैं उन एरिया को और जो है कलर वहाँ का रिमूव कर देना। आप देख सकते हैं मैं कैसे यहाँ कलर रिमूव कर रही हूँ, एक्सेस जो भी कलर है वो रिमूव कर रही हूँ ताकि वो शेडोज़ तो दिखे। और आप कुछ एरियाज़ में मुझे देखेंगे ये करते हुए कि जहाँ पे कलर ब्लेंडेड नहीं है, मतलब आपको कुछ एरियाज ऐसे दिख रहे होंगे कि जहाँ पे बिल्कुल तीनों कलर अलग-अलग दिख रहे हैं, उन एरियाज़ को ब्लेंड करना होगा हमको ब्रश से। अनफॉर्चुनेटली uh, यहाँ पे आपके पास ऑप्शन नहीं है कि आप सिर्फ पेंसिल कलर से करें, ये चीज़ आप सिल्क में कर सकते हैं, पर सैटिन के लिए hundred percent you need a little blending.
तो आप देख सकते हैं ब्लेंडिंग होने से ही जो कपड़े में जो स्मूथनेस हम दिखाना चाह रहे हैं कपड़े के अंदर कि ये स्मूथ कपड़ा है, वो फील दिखाने के लिए ज़रूरी कि हम ब्लेंड करें। आप देख सकते हैं ये एरिया जो बिल्कुल ग्रीन था, अलग सा स्ट्राइकिंग ग्रीन था। अब मैं उसमें कैसे थोड़ा सा ब्लैक ब्लैकिश ग्रीन मिक्स कर रही हूँ, थोड़ा सा ग्रीन मिक्स मिक्स कर रही हूँ, ताकि ये यूनिफॉर्मली जो है मिक्स होकर एक कलर बन जाए और कहीं भी ऐसा ना लगे कि हाँ शेडोज़ तो बन रहा है लेकिन इट्स अ फेक शेडो. आपको नेचुरल शेडोज़ दिखाने हैं और उसके लिए आपको तीनों कलर को ब्लेंड करना पड़ेगा। आराम से करिए। अब इसके ऊपर हम जो है एप्लिक वर्क का जो भी कलर है उसको हम पहले कलर करेंगे। बेस कलर कर दीजिए, बिल्कुल आ, आ, जो बचा हुआ है उसको कर दीजिए। अब यहाँ पे गोल्डन कलर हमने बनाया है, हमने यहाँ पे येलो का यूज़ किया है वाइट पोस्टर के साथ गोल्ड बनाने के लिए। सो हमने bright gold colour yellow colour use किया है यहाँ पर और हम जो है एप्लिक वर्क को यहाँ पे कलर कर देंगे। पहले फ्लैट फीलिंग होगी इधर। अब धीरे धीरे हम इसमें टोन्स ऐड करेंगे एप्लिक वर्क के ऊपर। थोड़ा सा ब्राउन कहीं कहीं ऐड करेंगे क्योंकि वहाँ डिज़ाइन शेडो होने की वजह से कम दिख रहा है। कहीं पर हम ज़्यादा वाइट पोस्टर कलर ऐड करेंगे क्योंकि वहाँ पे ज़्यादा डिज़ाइन ब्राइट हो रहा है। तो इस तरीके से जो एप्लिक वर्क है आपको फिनिश करनी है। आप देख सकते हैं कुछ फ्लावर्स जो हैं वो ज़्यादा दिख रहे हैं, कुछ फ्लावर्स कम दिख रहे हैं, कुछ लीव्स ज़्यादा दिख रहे हैं, कुछ लीव्स कम दिख रहे हैं। क्योंकि यूनिफॉर्मली ये डिज़ाइन पूरा बराबर नहीं दिखेगा क्योंकि ऑब्वियसली सैटन पे किया गया डिज़ाइन है। तो जो रिफ्लेक्शन होगा सैटन का वो एप्लिक वर्क को भी इफ़ेक्ट करेगा इधर। एप्लिक वर्क जिस तरीके से फॉल चेंज होगा फैब्रिक का, उस तरीके से जो है कहीं पर लाइट तो कहीं पर डार्क होगा ये एप्लिक वर्क। अगर अगेन आप इस एप्लिक वर्क में वेरिएशन नहीं दिखाएँगे तो पूरा लहंगा फ्लैट दिखेगा। अब जो है बॉर्डर है उसको हम कलर कर लेंगे। यहाँ पर हम डार्क ग्रीन का यूज़ कर रहे हैं बॉर्डर को कलर करने के लिए। थोड़ा सा एलिमेंट्स ऐड करने के लिए हम जो है यहाँ पे पेंसिल कलर का भी यूज़ कर रहे हैं। और थोड़ा सा हम यहाँ पर येलो कलर का भी यूज़ करेंगे, पोस्टर कलर का बॉर्डर को थोड़ा एड ऑन इफ़ेक्ट दिखाने के लिए। सिमिलर वे में जो हमारे दुपट्टे का बॉर्डर है वो भी होगा क्योंकि वो सेम बॉर्डर है जो कि लहंगे में बॉर्डर है। तो सेम डार्क ग्रीन का यूज़ करके और डिज़ाइन हमने कुछ खास बनाया नहीं है, वही हैचिंग डिज़ाइन दे रहे हैं इसके ऊपर। अब बाकी एरियाज़ जो है उसको हम डार्क कर लेंगे क्योंकि वो कंपैरेटिवली डार्क रहेगा क्योंकि वो अंदर का पोर्शन है तो सारा डार्क हो जाएगा और इस तरह से हम दुपट्टे को कलर कर लेंगे। सो, इस तरीके से आप जो है रेंडर कर सकते हैं सैटन लहंगा एंड सैटन बहुत ही you know कपड़ा है जो कि यूज़ होता है नॉर्मली लहंगा बनाने के लिए हैवी स्पेशली हैवी वर्क के लिए यूज़ होता है। सो होपफुली आपको समझ में आया होगा कि सैटन किस तरीके से वर्क करता है सैटन फैब्रिक किस तरीके से वर्क कर सकता है और आपको बेसिक अंडरस्टैंडिंग सैटन की मिली होगी। सो होपफुली आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको पसंद आया है तो please like and subscribe and once again I am really sorry कि मैं ज़्यादा वीडियोस अपलोड नहीं कर पाऊँगी इस वीक होपफुली मेरी हेल्थ जैसी इम्प्रूव होगी, उसके हिसाब से मैं वीडियोस की फ्रीक्वेंसी बढ़ाऊँगी। So thank you so much for watching this video and if you like it like and subscribe. Will see you in the next video. Thank you so much.